नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है आपके अपने इस चेनल पर आज हम बात करने वाले हैं सेक्रेट गेम्स 2 के केरेक्टर पारूलकर के बारे में दोस्तो अगर आपने हमारा चेनल सब्स्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए ताकि आपको फिल्म इंटरेन्मेंट से जूड़ी खबरे मिलती रहे तो आएए दोस्तो शुरू करते हैं दोस्तो जैसा कि हम पिछले सिजन में पारूलकर के केरेक्टर को देख चुके हैं कि वो किस तरह गणेश गायतोंडे को जेल में टॉचर करता है और वो नहीं चाता है कि गणेश गायतोंडे जेल से जिन्दा बाहर निकले और आगे भी जब पारूलकर सर्ताज सिंग को लीट करता है तब वो गणेश गायतोंडे के बारे में सुनकर ही सर्ताज सिंग को सस्पेंड कर देता है और पारूलकर और नेता जी की साठ गाट हम सीजन वन में बखुवी देख चुके हैं दोस्तो पारूलकर का केरेक्टर निभा रहे हैं हमारे जाने माने एक्तर निरच कभी पारूलकर का केरेक्टर एक करब पुलिस ओफिसर का है जो पहने गैनेस का अटोंडे का साथ देता है और बाद में उसी के साथ धोका करता है दोस्तो लेकिन इस बाद सेक्रेट गेम सीजन टू में वो एक एसा राज खुलने जा रहा है जिसकी आप कलपना भी नहीं कर सकते जी हाँ दोस्तो अगर सोर्सर इसकी माने तो पारूलकर का फ्लेश बेक में गुरूजी के साथ एक स्पेशल कनेक्शन बताया जाने वाला है दोस्तो सीजन वन में हम लोग देख चुके हैं कि पारूलकर का गुरूजी के साथ कोई कनेक्शन नहीं बताया था लेकिन सेक्रेट गेम सीजन 2 में पारूलकर इस केस को सुल्जाने में सरताज सिंग यानि कि सहफ अलिक खान का बहुभी साथ निभाते नजर आने वाले हैं तो दोस्तों क्या आप तयार है पारूलकर का इस नए रूप को देखने के लिए और आपको सेक्रेट गेम सीजन 1 का कौन सा केरेक्टर सबसे अच्छा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर करें सब्सक्राइब करना ना भूले और हमारे इस वीडियो को देखने के लिए आप सबी का बहुत बहुत धन्यवाद